हालो एवरीववन तो आज हम लोग सीखेंगे कि री पोस्ट कैसे करती हैं तो रे पोस्ट करनी के लिए हमारे पास खुदimmeं लिए इंस्टेग्राम एकाउंट होना चाहिए एंड हमारे पास में ये एप होना चाहिए जिसका नाम है री पोस्टा इस री पोस्टा एप को आपको डाउनलोड करना है प्ले स्टोर में से अब मुझे यहाँ पे शाह पललभी ओफिशल की आईडी में से कुछ पोस्ट करना है अपनी आईडी तो मैं क्या करती हूँ मैंने जैसे पललभी की आईडी ली और हमें किसी के पोस्टा पिक्चर ज्यादा यूज नहीं करने जैसे रेकिग्नाइजिशन के पिक्चर है या फिर किसी का टाइटल हुआ है हम उनस टाइप की पिक्चर को हम री पोस्ट कर सकते हैं जान रखिए किसी के personal pictures को आप ज्यादा use नहीं करेंगे without उसकी permission के तो यहाँ पर मैं जैसे यह वाली post है मैं यहाँ जाती हूँ और इस link को यहाँ से copy कर लेती हूँ Link copy हो गया मैं वापस से अपने repost वाले app में आती हूँ यहाँ आने के बाद में मुझे उस link को यहाँ paste करना है उसके बाद preview पे टच करना है preview पे click करने के बाद में आपका जो content है यहाँ पे copy caption जो है इसको own रहने देना है जिससे इसका content है वो पूरा copy हो जाएगा Content copy हो जाएगा आपको क्या करना है? Repost री-post पे जाना है आपको री-post पे जाने के बाद feed में जाना है Instagram feed, यहाँ पे picture आ गया आगे जाना है आगे जाना है and write यह caption पे आपको यहाँ पे यह लिखना है वो automatically जो copy था वो copy होकर यहाँ paste हो गया and done तो जो भी पलबी शा की profile पे post थी वो आप इस post पर आ गई है यहाँ पे तो यहाँ पे इस तरीके से हम अपनी profile को fulfill करने के लिए हम इस तरीके से post कर सकते हैं आप दिन में अगर आप new है तो दिन में 2-3 post कर सकते हैं लेकिन किसी की personal profile, personal pictures को use नहीं करें आपको सिफ अपनी उसके achievements, recognition, motivational video आप यह use कर सकते हैं और को सिस किजिए कि आपके ही network का हो जो भी आपरी post कर रहे हैं Thank you